गार्डेनिया या गंधराज के पौधे पर अब फ्लावरिंग का समय आ गया है। गार्डेनिया के पौधे पर यदि कलियां गिर रही हैं या लीव्स येलो होकर के गिर जाती हैं, इस तरीके से कली बनने के बाद बड ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम हो रही है, तो किस तरीके से आप अपने पौधे को हेल्दी बनाकर रख सकते हैं, फंगस फ्री रख सकते हैं, ग्रोथ अच्छी ले सकते हैं या फिर कलियों को गिरने से बचा सकते हैं। आज के वीडियो को देखने से आपको पता होगा कि गार्डेनिया के पौधे की केयर कैसे करनी है। पिछले दो वीडियो में जिस तरीके से इसके केयर के बारे में मैंने बताया था, यदि आपने फॉलो किया होगा तो निश्चित तौर पर आपके भी गंधराज के पौधे में अब फ्लावरिंग शुरू होने वाली होगी या कलियां बन रही होंगी। गंधराज के पौधे से जुड़ी हुई किसी भी प्रकार की क्वेरी है यदि आपके माइंड में, तो मेरी आज की ये वीडियो में मैं कोशिश करूंगी कि सारे पॉइंट को कवर करूं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है गंधराज में कि कलियां बनती तो हैं लेकिन गिरने लगती हैं। कलियां तभी गिरती हैं जब पौधे की सॉइल में पोषक तत्वों की कमी होती है या फिर आपके पौधे को प्रॉपर फीडिंग नहीं किया जा रहा है। गंधराज का पौधा जो है ये हेवी फीडर होते हैं, यानी कि हेवी फीडर वो पौधे होते हैं जो बिना खाद के फ्लावरिंग नहीं करते हैं और जिन्हें फ्रिक्वेंटली खाद की ज़रूरत पड़ती है, जैसे गुलाब का पौधा है। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि गंधराज के पौधे को हर एक 15-15 दिनों पे आप फर्टिलाइज़ करेंगे। फर्टिलाइज़ करना बेहद ज़रूरी है। आज के वीडियो में मैं 3-4 खाद बताऊंगी, इनमें से किसी भी खाद का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, ये मेरा पिछले साल का गंधराज का पौधा है और इस पर भी अब कलियां बनने लगी हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि किस तरीके के सॉइल में इसे लगाना है। यदि न्यू पौधा आप लेकर के आ रहे हैं तो वेल ड्रेन सॉइल में लगाएंगे। वेल ड्रेन सॉइल बनाने के लिए गार्डन सॉइल में सैंड और या कोकोपीट और कंपोस्ट की मात्रा होनी चाहिए। तो बराबर मात्रा में आप गार्डन सॉइल ले लीजिए, वर्मी कंपोस्ट और कोकोपीट। कोकोपीट नहीं है तो सैंड मिला सकते हैं। और नीम खली मिलाना बहुत ही ज़रूरी है। नीम खली यदि आप नहीं मिलाते हैं तो कई बार फंगस पहले से ही लगे होते हैं न्यू पौध में, जो कि आपके यहाँ आने के बाद आपके गार्डन में ज़्यादा बढ़ जाते हैं और फिर पौधा बिना वजह धीरे धीरे मरने लगता है। तो नीम खली एक अच्छा ऑप्शन है। हमेशा जब भी आप मिट्टी तैयार करें तो नीम खली 1-2 चम्मच ज़रूर मिला लें। अब दूसरी चीज़ जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वह है वाटरिंग। कितना पानी देना है आपके पौधे को। बहुत ही सिंपल सा एक फार्मूला होता है कि जब भी पानी देना है आप मिट्टी को चेक कर लीजिए ऊपर से। मिट्टी को इस तरीके से यदि लड्डू सा आप बनाएंगे और लड्डू बंद नहीं रहा है, that means कि ये जो सॉइल है इसमें मॉइस्चर की बहुत ज़्यादा कमी है और इसमें पानी की कमी है। और यदि मिट्टी जो है वो बंध जा रहा है, इसका मतलब ये है कि अभी इतना मॉइस्चर है आपके पौधे में, आप 1 या 2 दिन रुकने के बाद ही पानी देंगे। गंधराज को जो वाटरिंग है वो हमेशा सोच समझ के ही करना है। देखिए कुछ इस तरीके से इस मिट्टी में मॉइस्चर है, यानी पानी अभी 2 दिन के बाद देंगे, लेकिन इस मिट्टी में बिल्कुल मॉइस्चर नहीं है, यानी पानी की नीड है। अब यदि पानी आप बहुत ज़्यादा दे देते हैं, जैसे इस गमले को हम पानी यदि देते हैं तो इसमें बड ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी और पत्तियां पीली होने लगेंगी। लेकिन दूसरा जो पौधा है जिसकी मिट्टी ड्राई है, उसमें यदि हम अब पानी नहीं देते हैं तो अंडर वाटर की वजह से भी बड ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम होगी और पत्तियां पीली होंगी। यानी दोनों ही सिचुएशन में, ओवर वाटर और अंडर वाटर दोनों ही सिचुएशन में पौधे को नुकसान होगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि कभी भी पानी का बैलेंस बना रहे। या तो आप एक शेड्यूल बनाइए कि वीक में 2 या 3 बार पानी देना है। और दूसरी चीज़ ये है कि जब कभी भी पानी दें, अच्छे से ऊपर से नहलाते हुए पानी दे दें और फिर 3-4 दिनों तक रुक जाएं, क्योंकि पानी जो है जब कभी भी हम देते हैं इस बात का ध्यान रखें कि थोड़ा थोड़ा करके पानी ना दें, पानी अच्छे से दीजिए। जो वेल ड्रेन सॉइल होगी तो नीचे ड्रेनेज होल से पानी बाहर आ जाएगी और उसके बाद पौधे को सूखने के लिए छोड़ दें। अब तीसरी चीज़ है कि कितनी इसको सनलाइट चाहिए। सनलाइट जैसे अभी मई जून जुलाई में आप मॉर्निंग की दे सकते हैं, दोपहर की धूप से बचाएंगे, लेकिन अभी फैब में आप पूरे दिन के सनलाइट में रखिए। अब यदि पौधा ग्रो नहीं कर रहा है या पौधे में बड ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम सारे प्रिकॉशन रखने के बाद भी हो रही है, तो आपको 15 दिनों पर ये NPK का एक बैलेंस डाइट यानी कि 19-19-19 लेकर के या तो आधा चम्मच सॉइल में डाल दीजिए या फिर पानी में डालिए और उसी पानी से स्प्रे कर दीजिए, बचे हुए पानी को जड़ों में डाल दीजिए। इससे बहुत जल्द ये जो बड ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगी। ये NPK का 19-19-19 जो है ये नर्सरी पर बहुत आसानी से मिल जाएगा, मैंने भी नर्सरी से लिया है। अब बात करते हैं खाद की। देखिए मैं जो डाल रही हूँ ये ह्यूमिक एसिड है। इस जगह पे आप वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं, कंपोस्ट ले सकते हैं या फिर सरसों की खली ले सकते हैं, लेकिन किचन वेस्ट वाले खाद को अवॉइड करेंगे गार्डेनिया के पौधे के लिए। यदि आपने वर्मी कंपोस्ट नहीं डाला है तो भर के 2 चम्मच इस स्प्रिंग के सीज़न में वर्मी कंपोस्ट डालिए, आपका पौधा बहुत जल्द फ्लावरिंग करने लगेगा। मैं ह्यूमिक एसिड इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि वर्मी कंपोस्ट से मैं अपने पौधे को फीड कर चुकी हूँ ऑलरेडी, और ये दूसरी फीडिंग है तो खाद को चेंज किया है मैंने। जो ये ह्यूमिक एसिड है ये भी आसानी से आपको नर्सरी पर मिल जाएगा। 1 चम्मच ह्यूमिक एसिड आपके 2 पौधों के लिए काफ़ी है, यानी कि मात्रा का आप विशेष ध्यान रखेंगे। जैसे जो NPK है वो आधा चम्मच लिया है मैंने, तो बहुत बड़े चम्मच में उसे आप ना डालें क्योंकि मात्रा ज़्यादा होने से कई बार प्रॉब्लम हो जाती है।
अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है, देखिए जैसे ही मैंने पानी डाला, ये इसने पानी को बिल्कुल अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया, यानी कि मिट्टी ड्राई है। तो हर वाटरिंग के पहले मिट्टी का ड्राई होना ज़रूरी है, खासकर खाद देने के पहले सॉइल का ड्राई होना ज़रूरी है। यदि मॉइस्चर है सॉइल में और आप खाद दे रहे हैं, लिक्विड खाद, तो हो सकता है कि वहाँ से फंगस क्रिएट हो। खासकर गार्डेनिया के पौधे में तो बहुत ही केयर करने की ज़रूरत पड़ती है। खाद दीजिए और पौधे को फिल्टर्ड सनलाइट में रख दीजिए। गार्डेनिया को 3 महीने धूप से बचाना पड़ता है, यानी मई जून जुलाई की धूप से जलने से इसे बचाना पड़ता है। अभी तक यदि आपने पौधे की प्रूनिंग नहीं की है या कटाई छटाई नहीं करी है तो आप कर लीजिए, क्योंकि स्प्रिंग में जो पौधे होते हैं उनको यदि हम प्रून करते हैं तो वो अपनी नई एनर्जी दिखाते हैं और न्यू न्यू लीव्स निकलती हैं। कई बार ये भी होता है कि जहाँ से हम कट करते हैं उसके नीचे ही एक्टिव हार्मोन होते हैं, तो इसलिए प्रूनिंग के बाद पौधा बहुत ज़्यादा बुशी नज़र आता है, बहुत ज़्यादा अपनी ग्रोथ को दिखाता है। तो गंधराज पर ज़्यादा फ्लावरिंग लेने का एक ये भी तरीका है कि पौधे को हर एक महीने सॉफ्ट पिंचिंग किया करें और अभी स्प्रिंग में आप अच्छे से प्रून कर दें। अब बात यह है कि यदि आपके पौधे में फंगस है तो किसी भी फंजीसाइड से स्प्रे कर सकते हैं, या फिर नीम खली है तो उसे पानी में भिगोइए रात भर, पानी की मात्रा अपने अकॉर्डिंग ले लीजिए, 2 चम्मच नीम खली ले लीजिए और फिर अगले दिन उसे यूज़ कर लीजिए। 15 दिनों के बाद इसे रिपीट कीजिए। और ये जो खाद का प्रोसेस है ये भी आपको एक रेगुलर वे में चलाना होगा। पौधे पर हर एक 15 दिनों में गुड़ाई कीजिए और फिर आप करके देखिए, ज़रूर बड ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और गंधराज की ग्रोथ भी अच्छी हो जाएगी। गंधराज के लिए यदि आप न्यू पौध ले रहे हैं तो हमेशा 8 से 12 इंच के बीच का कंटेनर लीजिए। यदि आप कंटेनर गार्डनिंग करते हैं तो ये आइडियल कंटेनर होगा इसके लिए। यदि पौधे में फिर भी पत्तियां पीली हो रही हैं इतना कुछ करने के बाद भी, तो आप एप्सम सॉल्ट से स्प्रे कर सकते हैं। एप्सम सॉल्ट आसानी से मिल जाएगा, लेकिन वर्मी कंपोस्ट ही नाइट्रोजन युक्त है या ये खाद, ये एनफ होगा गंधराज के लिए। मुझे उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।